आपकूर करें तो पहला तोसी जट्थे भी बैठ्थे हो अपनी आस पास एक नजर मारो तोसी ज़से वी चीज़ वाल देखोंगे ओस चीज़ ना कोई नाम तो हडे मायंट ज़रूर आएगा मैंजन तोसी चेयर ते बैठ्थे हों ऐओँ होगा व अफिका चेयर कोदा नाम एना इना एका टेबल ज़रूर टेबल ते नाम है ऑकै हर चीज ज़ी वाल तोसी देख दी होँगे संगे औरा तोसी पान जर्ला से पान तेनाम है तो हर चीज दा कोई ना कोई नाम हुंद है everything around us having a particular name ओके so what is noun noun is a word that name a person, a place or thing नाम के हुंद है एक word हो सकता है जिडा के किसे ना किसे जरूर नाम जरूर होएगा ओ कोई person हो सकता है ओ कोई place हो सकती है ओ कोई thing हो सकती है person like your friend right ओके तो हटे friend ता कोई नाम हो सकता है place दे विच जिस जगा तुसी रहनने हो imagine right court ओके thing thing like अपा होनी काल कीती है table chair okay that are things so एद दा हर चीज़ दा कोई ना कोई नाम होंदा या okay name given to common things around you like birds, hospital, instruments, table, chair, fans ये सब कीने common नाम्स ठीक है दो तरह दे नाम होंदेने common and proper ठीक है जड़े commonly आपा दिनने है आम चीज़ा हनू that is common नाम्स name any one of the class of a person, place or thing किसे भी चीज़ दा नाम, किसे पर्सन दा नाम, किसे चगा दा नाम ये तुसी कमल नी किसे नो दिनने हो, ओ अंदीने common नाम next is proper noun what is proper noun, proper noun names a particular person, place or thing जड़ा कि particularly किसे पर्सन दा नाम होंदेने like ओ नाम तुसी किसे होर नो नहीं दे सागदे like ताज मेहल okay like that ताज मेहल एक को ये दुनिया थी sun, moon okay ये सब कीने proper nouns ने fine common नाम चलाइक तो एक फ्रेंट दा नाम राज है ठीक है ओ नाम किसे होरदा भी हो सकता है okay दुनिया दे विच जनिया भी chairs ने उन्हानों तुसी chair ही बोल दे हूं okay fine लेकिन एक chair होंदी है जिदे उपर राजा बैठता है उन्हों आपकी बोल देया throne right समझके common और प्रॉपर नाम दा डिफ्रेंस next देखो common नाम चलाएं उन्हों आपका small letters ना शुरू कर देया ठीक है लेकिन जिदे प्रॉपर नामस उन्देया उन्हों आपका हमेशा capital letter ना start कर दिया यही इन्हां दोना देविच मेंड डिफ्रेंस है fine next देखो उन्हों आपका इन्हांनों एक होड तरहना categorize कर साकतेयां जिदा की है countable and uncountable countable counting की हूंदी है one two three uncountable जिन्हां तुसी one two three करके count नहीं कर सकते ठीक है तो one की uncountable ठीक लेने हूं accountable now can be singular or plural count करोंगे चीजानों ततो अनुपर चलेगा कि ओ यहां था one है यहां फिर one तो जादा है ठीक है अगर one ने था singular अगर one तो जादा है plural like banana अगर one बनाना है तो उसमें तो सी बनाना लिखोंगे two बनाना है तो उदे पिछे तो सी एस एड करके उसनों plural बना दोंगे ठीक है एक ही है singular and what is this this is plural okay examples एक वे दिया हो दित्ते होई है apples ठीक है pineapple cucumber strawberry grapes इस सारे singular ने इना दे plural बनाल लिया पसार है पिछे एस एड किती हुई है apple apples by adding just single s pineapple दे पिछे भी आपा just single s दाली है cucumber ओदे पिछे भी just single s उस तो बास strawberry ठीक है और देखो strawberry दे विछ लास्ते की लग गया होया y ता आपा y नू कटके की आड किता i-e-s okay next देखो grape और grape दा simply grapes fine so next देखो uncomfortable nouns uncountable जिननों आपा 1,2,3 करके count नहीं कर सकते example देख देख दे rice everyday या I like rice rice की एक uncountable noun है because तुसी rice नो 1 rice 2 rice करके count नहीं कर सकते ठीक है ता करके आपा उनों directly rice सी लेख देख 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 और ओं uncountable nouns इस तो इलावा like water oil इस अब गी ने uncountable अब फर्स एक्सराइज देख देख दे chosen box उस box दे विच्छों आप आती word spell करने there isn't dash money left in the bank account, ठीक है and money किया countable या uncountable money जड़ा most को या अपा कहने हाए के आपा गेंट साके देया like मिरे 12- Du might बाट मनी जेडिया वो किसी भी फर्म चो हो साक दिया गोल्ड ठीक है लैंड ओक है वो भी अपनी मनी हो भी अपनी पूंजी है ठीक है सो यह अनकाउंटेबल हुन दे तो इत्यापा की लगावांगी एनी केड़ा वोड इत्याड होएगा एनी फाइंड देखो तो that's not that you it's not like too much वाला जाद वाला तो एथे की आएगा मच M-U-C okay once again let me add just two here third is the chief asked us to add dash salt to the dish क्या कहा उसने थोड़ा सा नमक मेरे डिश में डालो थोड़ा सा मतलब सम okay okay next देखो fourth police has dash information information is also uncountable one so here is no information so next fifth and sixth तोसी अपने आप solve करोंगे a little and a lot of e बचे होए ने आप फिर्स्ट से फिल कारता सी तोसी देखना है के दुनना देवच की की फिल होएगा ठीक है next देखो by adding s और e s अपने लगा के अपने correct forms बना के उनना रुनना ब्लांक से फिल करना let us throw a few dash in the water आपने कोले clue किया pebble like छोटे छोटे पत्थर आपा river छोटे छोटे पत्थर थोड़े जे फेक देया थोड़े जे मतलब वान्तो ता जादा ने इत्थे लिखे हो है pebble ता आपा की करांगे इत्थे फिल p e double b l e s pebbles प्लूरल प्राके आड करांगे next देखो there was dash on the car seat ठीक है car seat ते उपर थोड़ा जया dash है dash दी जगा ते आपा की फिल करना है blood ठीक है हम तोसी देखना है कि सिर्फ blood फिल होएगा या bloods फिल होएगा या फिर s ना फिल होना है कि es ना फिल होना है okay so answer की आणा है इत्थे ना s एड होनी है ना es एड होनी है simply आपा इत्थे लिखना है blood okay क्योंकि blood जिडा हो simple form चुभी अद्धे रहांद है like rice ठीक है blood एद्धे हैं लिखना चाहेगा next देखो third the dash in the city is pleuted air air विजडिया हो एद्धा ही फिल होएगी ना इत्थे एसाणिया ना इसाणिया ओके बागी वे सारे तुसी खुद ट्राइ करना जो तुम्हें आंसर्स पे जाएंगी उन्हानू उदिनाल टैली कर लिया next देखो collective नाम्स होन देनेगी ठीक है फर्स्ट आपा केड़े कीते सी कॉमन नाम्स सेकीन आपा कीते सी प्रॉपर नाम्स फिर आपा कीते यह टू टाइप्स काउंटेबल एंड अनकाउंटेबल होन आपा कर रहे हैं collective नाम्स कलेक्ट की हुंद है कठा करना मतलब की जोदो चीजा एकठियां पईयां होन ता आप आप उनली केड़े वर्ड्स यूज करांगे collective नाम्स ठीक है इनना दाव डेफिनेशन की है अवर ग्रूप ओफ वर्ड्स आप ग्रूप ओफ परसंस अनिमल और प्लेसेज दाट आर कंसेड़र आ यूनिट जिननों आपा एक अठे मान देयां चोड़े यूनिट देविद चाल देया उननों आपा की कहनेया collective नाम्स ठीक है लाइक देखो बहुत सारियां पेड़ा एक ग्रूप चखड़िया ने ठीक है पेड़ा लाइक शीप ओके शीप सेरियां बहुत सारियां ग्रूप चखड़िया ने तो आप आईनना की कमांगे फ्लॉक फ्लॉक ओफ शीप ओके ता इनना लिकेड़ा collective नाम्स ठीक है फ्लॉक आँ देखो की है बहुत सारी शोल्जर्स नेगे एक ग्रूप दे विच ता आपा की कमांगे आर्मी ओफ शोल्जर्स ओके नेक्स देखो बहुत सारियां फिशिज ने गिया ठीक है तो ग्रूप च ने गिया ता उनना लिए भी आपा फ्लॉक वाला ही यूज कर दियां ठीक है फ्लॉक जोड़ा आपा शीप स्ले यूज होया थी ओ ये थे यूज होना है फाइन सेम यूज होना है नेक्स आपा देख दियां कलेक्टिव नाम जी एक्सराइज दश आप स्टार्स शोन लाइक दामें दिस ताइज ठीक है होना पा स्टार्स जी ग्रूप ली के ड़ वर यूज करना लूज है ख्या क्रशा स्टार्स दियाँ क्लस्टर क्लस्टर ठीक है नेक्स दब दाट्व जैब्क वस रॉप्टना स्टर्व यूज करना है ना है यूज है वर दाश देख देहां था टश्य दियां okay so बाकी दिसारे तुसी कुट फिल कर अंदी ट्राइ करो okay so यह सी अपना है तॉपिक I hope you all understand that thank you very much for watching this video